नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sarkari भारत में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं SSC MTS 2020 के बारे में, 2019 के बारे में। अब कब आपका रिजल्ट आएगा और क्यों नहीं 30 अप्रैल को आपका रिजल्ट आया, सारी की सारी बातें इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। आपको बता दूं दोस्तों, अगर आप SSC MTS की तैयारी करते हैं, एसएससी सीएचएसएल की तैयारी करते हैं, एसएससी सीजीएल की तैयारी करते हैं, जेई की तैयारी करते हैं या फिर सीपीओ की तैयारी करते हैं या फिर डीआरडीओ एमटीएस की तैयारी करते हैं, दोस्तों आप इन एग्ज़ाम में से किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं और ख़ासतौर पर एसएससी की तैयारी करते हैं तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि एसएससी से रिलेटेड कोई भी अपडेट सबसे पहले इस चैनल पर लाई जाती है और कोई भी अपडेट ऐसी नहीं होती जो आपको सबसे पहले नहीं बताई जाती। तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ही ना भूलिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी फेसबुक व्हाट्सएप पर शेयर कर दीजिएगा। चलिए अब डिस्कस करते हैं आपका रिजल्ट क्यों नहीं आया, कब आएगा आपका रिजल्ट। तो आपको बता दूं, आपका रिजल्ट आना था तीस अप्रैल को, जो कि आपका रिजल्ट नहीं आया और एसएससी ने इसके बारे में नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया, क्योंकि लॉकडाउन और कोरोना वायरस का जो इफेक्ट चल रहा है उसकी वजह से आपका जो रिजल्ट है वो तीस अप्रैल को नहीं आया। अब आपका रिजल्ट आएगा कब? देखिए, बीस अप्रैल को आपकी जो एसएससी की ऑफिस थी वो ओपन हो गई थी, लेकिन ऑफिस वर्क जो कंप्लीट तौर पर चलना चाहिए था वो नहीं चल रहा है। जो ए ग्रुप के ऑफिसर्स हैं केवल वही काम कर रहे हैं और निचले स्तर के जो जो क्लर्क वगैरह हैं वो अभी इस पर काम नहीं कर रहे हैं। तो आपको बता दूं, जो आपका रिजल्ट है थोड़ा सा डिले किया, एसएससी ने नोटिफिकेशन भी जारी किया, मैंने आपको नोटिफिकेशन भी दिखा दिया है, पिछली वीडियो में जाकर आप देख सकते हैं। तो जो आपका रिजल्ट है अब आने के चांसेस कब है? तो 30 अप्रैल से अगर हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो मई के लास्ट में, यानी कि मई के लास्ट में और जून के फर्स्ट वीक तक आने के चांसेस हैं। कम से कम कम से कम 25 प्लस डेज तो अब एसएससी लेगा ही, और हो सकता है 35 प्लस डेज भी ले जाए, क्योंकि पूरा का पूरा सेटअप दोबारा से बनाने में, फिर दोबारा से कंप्लीट तौर पर, और हाँ, उसमें तो ये भी बोला गया था नोटिफिकेशन में कि एवेल्युएशन से रिलेटेड प्रॉब्लम भी बोली गई थी, चूँकि आपके एवेल्युएशन भी अभी कंप्लीट तौर पर नहीं हो पाया है, यानी मूल्यांकन नहीं हो पाया है जो डिस्क्रिप्टिव पेपर आपने टायर टू का दिया था, तो उसका भी मूल्यांकन होना अभी बाकी है। तो इसका मतलब अब आपका रिजल्ट आएगा कब? ये क्वेश्चन सबसे बड़ा क्वेश्चन है, रिजल्ट आएगा कब? तो आपका रिजल्ट आने के जो चांसेस हैं वो मई के लास्ट में या फिर जून की स्टार्टिंग तक आने के चांसेस हैं, यानी कि लास्ट टेन जून तक आने के चांसेस हैं, और मई के लास्ट वीक में, मई के लास्ट वीक और जून के स्टार्टिंग तक आने के आपके रिजल्ट के चांसेस हैं। अब कुछ क्वेश्चंस थे स्टूडेंट के यूएफएम से रिलेटेड, उसे भी बता दूं। अगर आपका कोई क्वेश्चन है किसी भी प्रकार का, आपका क्वेश्चन है यूएफएम से रिलेटेड, आपने नेम गलत लिख दिया, पिन कोड गलत लिख दिया, या फिर कुछ लिख दिया, इमेजिनरी क ख ग एक्स वाई जेड इस तरीके से लिख दिया, आपके कितने मार्क्स हैं, जैसे किसी स्टूडेंट के 77 मार्क्स हैं, तो बहुत सारे स्टूडेंट मेरे से पूछा करते हैं कि सर मेरा होगा नहीं होगा, क्या चांस है या नहीं है, इस स्टेट में मेरे को मिल सकता है नहीं मिल सकता है। अगर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, जैसे ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है, N O C no objection certificate, physical hand हैंडीकैप्ड सर्टिफिकेट पूछा जाता है और बहुत सारे प्रॉब्लम्स स्टूडेंट के द्वारा पूछी जाती है, जैसे किसी के नेम में गलती है, डेट ऑफ बर्थ में गलती हो गई थी, या फिर आपने डिस्क्रिप्टिव पेपर में कोई गलती कर दी है। तो इस प्रकार के क्वेश्चंस के लिए आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, मैं आपके कमेंट का आंसर पाँच से दस मिनट के अंदर दे दूंगा। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सअप ग्रुप दे रखा है, उसे भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा। तो उम्मीद है आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को Like कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thank you, thank you for watching this video.